मंजीव सिंग पूरी जी आपसे में जानना चाहूंगी कि अभी हम कुछने पहले चर्चा कर रहे थे कि किस तरह से चीन और रशा में जो मीडिया है वो ये चर्चा कर रहा है कि ट्रम्प के जीतने से दुनिया के लिए ज्यादा बहतर होगा बाइडन जीतेंगे तो चीन और इसको लगता है कि वो उनके लिए अच्छा नहीं होगा ऐसा क्यों क्या ट्रम्प के जीतने से दुनिया के लिए बेतर हालात होंगे देखिए डॉनल्ड ट्रम्प जो है वो आज के प्रेजिजन्ट है और लोग जानते हैं कि वो किस किसम के निर्ने लेते हैं और किस किसम की राजनीती वो लेना चाहते हैं मैं मानता हूँ कि डॉनल्ड ट्रॉम्प जो है वो एक साइड लेकिन वो प्रेग्माटिक है वो अपने आपको भी प्राइड करते हैं वो बहुत बड़े डील मेकर हैं आपको शएद याद हो कि फेबरियरी के महीने में उन्होंने बहुत बड़ी चीन के साथ ट्रेड डिल अनाउंस की थी अब वो ये गेम में बहुत माहर है चीन जो है उसको किसी ना किसी तरीके से मैं मानता हूँ अपने आपको अमेरिका के सांथ और दुनिया के सांथ थोड़ा सा अपना रवाया शेथ बदल करके अपने आपको ठीक करके more acceptable उसके बाद वो क्या competition करते हैं वो अलग बात है अब क्योंके लग रहा है कि Donald Trump का पढ़रा थुड़ा सा भाली लग रहा है तो naturally क्यों नहीं कहेंगे लोग कि भाई हम हमारे लिए तो यही अच्छे हैं यह एक बात similarly Russia जो है relationship with the United States जो है उसमें transactional issues बहुत जादा है और इन सब चीजों में Donald Trump जो है वो जो है वो इस चीज़ को deal करने के लिए तयार हो जाते थे Biden जो है वो पुराने Democratic Party थे हैं पुराने Senator रहे हैं जहां पर जिसको कहते हैं systemic sex of issues रहे हैं जादा flexible है जादा pragmatic है और इस वज़े से रूस को चीन को लगता है कि Trump का होना उनके लिए बेतर है इस पर भी बात करेंगे कि भारत के लिए क्या बेतर है इस पर भी बात करेंगे जाए फिलाल रुक रहे हैं कुछ देख लेए फिक्र आपकी सुमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV9 भारत वर्ष पर